हेलो my dear students, तो क्लास 12 के स्टूडेंट्स के लिए एक बहुत ही बढ़िया वीडियो आई है भाई। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Chemical Kinetics को इन जस्ट 60 मिनट्स। पूरे चैप्टर की बढ़िया से रैपिड रिवीजन करेंगे और जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उन सबको भी हम बहुत अच्छे से करने वाले हैं। रिक्वेस्ट करूंगा कि कुछ क्वेश्चन मैंने पूछे उनके आंसर जरूर करना और जो भी न्यूमेरिकल्स रहेंगे उनके साथ में स्क्रीनशॉट लेते रहना, सो that कि एक फ्री टाइम में आप उनको पढ़ भी सको। और इस लेक्चर के जो नोट्स हैं, जो मैंने नोट्स मैंने यूज किए हैं, वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगे हमारे Telegram Channel जो कि bharat panchal sir के नाम से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। और अगर आपको Premium Notes चाहिए डाउनलोडेबल फॉर्म में अच्छे से, तो आप हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं W W W dot chemistry Guruji dot com या फिर ऐप, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और बेटा जी, जैसे मैंने बताया, Premium Notes आपको इधर से मिल जाएंगे। और अगर आप सर्च कर रहे हो एक बेस्ट बुक के लिए जो आपको बोर्ड में 100 आउट ऑफ 100 दिलवा सकते हो, खुद आपके सीनियर्स ने बहुत अच्छा स्कोर किया है, तो बेटा ये है आपके भारत सर की बढ़िया सी बुक, जिसका लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में। बिल्कुल नॉमिनल सा इसका प्राइस रखा गया है और इसमें वो सब फीचर है जो आपको टॉपर बना सकते हैं। तो हर एक बच्चे ने ये बुक जरूर लेनी है, इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और साथ के साथ एक छोटा सा क्वेश्चन, मुझे कई सारे बच्चे बोल रहे हैं कि सर आप रेगुलर क्लासेज लीजिए या फिर कोई पैड, पेड बैच लेके आइए। मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ कि यूट्यूब पे जो कुछ आ रहा है, जैसे आ रहा है, वो अच्छे से आता रहेगा। फ्यूचर में भी इवन फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी, क्वालिटी भी बढ़ेगी। यस, आप मुझे बताइए कि आप चाहते हो कि एक पेड बैच आए जिसमें हम रेगुलर क्लासेज लेने वा-, लें, आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। अब जितना डाटा हमारे पास आएगा कि हाँ बच्चे बोलेंगे यस, तो यस हम बहुत जल्दी एक पेड बैच स्टार्ट कर देंगे, फॉर श्योर वो आपकी बहुत हेल्प करेगा भी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Chemical Kinetics को कि Chemical Kinetics है क्या। देखिए, केमिकल मींस केमिकल रिएक्शन और काइनेटिक्स मींस स्पीड। तो इस चैप्टर में हम लोग पढ़ने क्या वाले हैं, स्पीड ऑफ केमिकल रिएक्शन, और वो कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो स्पीड ऑफ केमिकल रिएक्शन को अफेक्ट करते हैं, वो हम लोग इस चैप्टर में अच्छे से देखने वाले हैं। लिखने, लिखा क्या हुआ है, Chemical Kinetics is the branch of chemistry which deals with the study of rates of chemical reaction, their mechanism and the condition in which rate can be altered. Mechanism means होता है कोई भी रिएक्शन किस तरह से हो रही है और वो कौन-कौन से तरीके हैं जिससे आप किसी भी रिएक्शन के रेट को, किसी भी रिएक्शन की स्पीड को अल्टर कर सकते हो, चेंज कर सकते हो, बढ़ा सकते हो या घटा सकते हो। आगे हम बढ़ते हैं, हमने केमिकल रिएक्शन को क्लासीफाई किया है on the basis of speed. तो जब आप on the basis of speed classify करते हो तो हमारे पास तीन तरह की रिएक्शन निकल के आती हैं, very fast reaction, very slow reaction, moderate reaction. नाम से ही सब कुछ क्लियर हो रहा है। वेरी फास्ट रिएक्शन कौन सी होती है बेटा? Those reaction which takes very less time in completion. Less time से मेरा क्या मतलब है, इन रिएक्शन को पूरा होने में बेटा जी ten raised to the power minus fourteen to ten raised to the power minus seventeen second लगती है, और ये बहुत थोड़ा समय है, है ना। अ, और इसका बेस्ट एग्जांपल क्या रहता है बेटा, जो भी हमारी आयनिक रिएक्शंस होती हैं वो वेरी फास्ट होते हैं। एग्जांपल दिया गया है, सिल्वर नाइट्रेट को ट्रीट किया गया है विद NaCl, तो सिल्वर की जगह पर Na बन जाएगा, Na चला जाएगा और ये क्या बन जाएगा, NaNO3 और यहाँ पर AgCl। इसके बाद है very slow reaction. Very slow reaction मतलब ऐसी रिएक्शन जिनको पूरा होने में बहुत ज्यादा टाइम लगता है। कितना टाइम लगता है? Months to years in completion. इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल होता है बेटा जी formation of coal and petroleum. कोयला और पेट्रोल को बनने में लाखों करोड़ों साल लगे हैं और इस टाइम को हम मिनट्स में, सेकंड्स में कैलकुलेट नहीं कर सकते। इसके अलावा रस्टिंग ऑफ आयरन हो गया, और या फिर इसके अलावा सेटिंग ऑफ सीमेंट हो गया। जो सीमेंट है, अब आप बोलोगे सर सीमेंट तो बहुत जल्दी सेट हो जाता है, नहीं, सीमेंट जल्दी सेट नहीं होता है। सीमेंट पाउडर फॉर्म से सॉलिड फॉर्म बनने में टाइम लगता है। क्या होता है कि जैसे आजकल रेनी सीजन चल रहा होगा या जब भी, तो सीमेंट क्या करता है, हल्का हल्का मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करता है, तो वो धीरे धीरे पाउडर फॉर्म से सॉलिड फॉर्म में जाने लगता है। इसे बोलते हैं सेटिंग ऑफ सीमेंट। अब ये दोनों ही रिएक्शन ऐसी हैं बेटा, इनके हम लोग स्पीड कैलकुलेट नहीं कर सकते। क्यों नहीं कैलकुलेट कर सकते? Because इनका टाइम, एक का टाइम बहुत ज्यादा है, एक का टाइम बहुत कम है। तो फिर किसकी स्पीड हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं? हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं मॉडरेट रिएक्शन। मॉडरेट रिएक्शन किसे कहते हैं? Those reaction which are neither very slow nor very fast but takes place at moderate speed. इसका बढ़िया एग्जांपल दिया गया है हमें, कौन सा भाई? Hydrolysis of sucrose. Hydrolysis of sucrose. Sucrose का फॉर्मूला पता होगा आप लोगों को क्या होता है? सुक्रोज मीन्स होता है शुगर, जिसका फॉर्मूला होता है C twelve H twenty two O eleven. इसमें आप लोग क्या डालोगे बेटा जी? पानी डालोगे in the presence of acid और एनी एंजाइम, तो बेटा ये कन्वर्ट हो जाएगा। इसको हाफ हाफ कर दीजिए, C six H twelve O six and इधर भी C six H twelve O six. इसे क्या बोलेंगे हम लोग? It is known as glucose, और इसे क्या बोलेंगे ब्रावो? इसे हम लोग बोल देंगे fructose. Getting my point और नोट? चलो बहुत शानदार बात है, आगे मूव करते हैं। इसके अलावा भी एक एग्जांपल इसका बढ़िया हो सकता है, या आप ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में और डिटेल में पढ़ने भी वाले हो। Just a minute, I think मुझे पेन चेंज करना चाहिए सो that कि मेरी गंदी राइटिंग छिप जाए। हाइड्रोलिसिस ऑफ एस्टर, एस्टर क्या होता है? Like this, C S three C double O C two H five. आप इसमें पानी मिलाओगे in the presence of acid, ये रिएक्शन होगी, तो क्या होगा बेटा, इसको आप ऐसे तोड़ सकते हो, इधर जाएगा OH, इधर जाएगा H, ये बन जाएगा C S three C double O H और ये बन जाएगा C two H five O H. पहले आप लोग मुझे बताइए कि C S three C double H को क्या बोलते हैं, C two H five O H को क्या बोलते हैं। ये बहुत कॉमनली यूज्ड ऑर्गेनिक कंपाउंड्स है, है ना। इसको तो चाउमीन में डाल दिया जाता है और इसको दर्द दुख बुलाने की दवा बोला जाता है, मतलब तुम मत यूज करना, ये हैबिट फॉर्मिंग है और बहुत गंदी चीज है। नाम बताना इनका दोनों का क्या होता है। चलो आगे मूव करते हैं, तो हम मॉडरेट रिएक्शन के बारे में ही पढ़ते हैं। इसके अलावा हम रिएक्शंस को क्लासिफाई कर सकते हैं on the basis of number of steps. तो एलिमेंट्री रिएक्शन कौन सी होती है बेटा? Those reaction which takes place in one step. कोई भी रिएक्शन अगर एक स्टेप में हो जाती है, लाइक ए से बी बना दिया, या फिर बी से सी बना दिया, या फिर सी से डी बना दिया, ये सब क्या है, एलिमेंट्री रिएक्शन है। और इसके अलावा कॉम्प्लेक्स रिएक्शन, कॉम्प्लेक्स कॉम्प्लिकेटेड है, है ना, ऐसी रिएक्शन जो सिंगल स्टेप में नहीं होती, जिनको होने के लिए एक से ज्यादा स्टेप चाहिए। जैसे कि आपको ए से डी बनाना था तो पहले आपने क्या बनाया, ए से बी बनाया और फिर बी से सी बनाया, फिर सी से डी बनाया। और यहां पर एक खास बात यह है कि जो कॉम्प्लेक्स रिएक्शन होती है उसमें नंबर ऑफ स्टेप्स होते हैं, तो एक से ज्यादा स्टेप होंगे, दो तीन चार जितने भी हो सकते हैं। उनमें से एक स्टेप ऐसा होगा जो स्लोवेस्ट स्टेप होगा, और आप किसी भी रेट को डिटरमाइन करने के लिए, किसी भी रिएक्शन की स्पीड को डिटरमाइन करने के लिए आप यही बोलोगे slowest step is rate determining step. इसके लिए मैं एक बहुत अच्छा एग्जांपल देता हूं कि जैसे कि मुझे किसी फंक्शन में जाना है तो ऑब्वियसली फैमिली के साथ जाऊंगा, तो मान के चलो तुम्हारे Bharat Sir को रेडी होने में लगते हैं पांच मिनट, ठीक है, और पर्व और धैर्य जो है उनको रेडी होने में लगते हैं दस मिनट, और जो तुम्हारी मैम है नेहा मैम, उनको रेडी होने में मान के चलते हैं मिनिमम उनको लगेंगे साठ मिनट। अब हमें किसी फंक्शन में जाना है, ऑब्वियसली फैमिली के साथ जाना है उधर, तो फिर मैं कितनी देर बाद जा सकता हूँ, पांच मिनट बाद जा सकता हूँ क्या, या दस मिनट बाद जा सकता हूँ क्या? ऐसा नहीं है, मैं साठ साठ मिनट बाद जाऊंगा उधर। रीजन बिहाइंड दिस कि भाई फैमिली तो इधर ही कंप्लीट हो रही है, और यहां पर जो सबसे स्लो स्टेप है वही रेट डिटरमाइनिंग स्टेप है। ऐसा ही हर एक रिएक्शन में होता है, जो सबसे स्लो स्टेप होता है वही रेट डिटरमाइनिंग स्टेप होता है बेटा। अब अगला क्वेश्चन अराइज होता है कि सर क्या मतलब होता है रेट ऑफ रिएक्शन का? देखो बेटा, जैसे स्पीड है, स्पीड का मतलब क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम। वैसे ही रेट ऑफ रिएक्शन का मतलब सिंपल सा बता रहा हूं आप लोगों को, चेंज अपॉन टाइम, कितना चेंज हो रहा है, कितने टाइम में हो रहा है, बात खत्म, ठीक है। यही लिखा गया है, it is the change in molar concentration of species taking part in chemical reaction per unit time. अब देखिए रिएक्टेंट टाइम के साथ घटता है, इवन आप ये ग्राफ की हेल्प से भी देख सकते हो कि रिएक्टेंट टाइम के साथ घट रहा होता है और प्रोडक्ट टाइम के साथ बढ़ रहा होता है। इसका एक बढ़िया सा एग्जांपल अगर हम करें, एक जगह पर आटा है और आटे से हमने क्या बनानी है, रोटी बनानी है। तो इनिशियली जब आटा होता है तो वो फुल होता है और रोटी जीरो होती है। जैसे जैसे टाइम पास होता है बेटा, आटा कम होता जाता है और रोटी बढ़ती चली जाती है। सेम हर एक रिएक्शन में भी ऐसे होगा, स्टार्टिंग में रिएक्टेंट फुल होता है, धीरे धीरे वो कम होगा और प्रोडक्ट धीरे धीरे फॉर्म होता चलता है। तो आप लोग ये भी बोल सकते हो decrease in concentration of reactant per unit time, increase in concentration of product per unit time. मैं इसको थोड़ा सा और डिटेल में समझाने का प्रयास करता हूं। जैसे कि एक रिएक्शन है जहां पर रिएक्टेंट से आप बना रहे हो प्रोडक्ट, ठीक है। इनिशियल रिएक्टेंट की हम बात कर लेते हैं, मान के चलो कि ये है हंड्रेड कंसंट्रेशन को मोल पर लीटर में ले लेते हैं, मोल पर लीटर है, और प्रोडक्ट बेटा प्रोडक्ट इनिशियली नहीं होता, इनिशियली किसी भी रिएक्शन, कोई भी रिएक्शन जो शुरू होगी उसमें जीरो होगा, जीरो मोल पर लीटर। हमने इस रिएक्शन को मान के चलते हैं कि पांच मिनट का टाइम दिया है और पांच मिनट बाद क्या हुआ कि जो फाइनल रिएक्टेंट है वो हो गया है फिफ्टी मोल पर लीटर, और प्रोडक्ट कितना होगा, ऑब्वियसली जितना रिएक्टेंट कम हो गया प्रोडक्ट उतना ज्यादा बन चुका होगा, फाइनल प्रोडक्ट बन चुका होगा यहां पर फिफ्टी मोल पर लीटर। अब तुम्हें काम की बात मैं बताता हूं, अब कब बोलेंगे कि रिएक्शन कंप्लीट हो चुकी है? जब रिएक्टेंट जीरो हो जाए। जितना रिएक्टेंट रिएक्शन के अंदर था अगर वो सारे का सारा कंज्यूम हो जाता है तो हम बोलते हैं कि यार ये रिएक्शन जो है कंप्लीट हो चुकी है। ठीक है, जनरली रिएक्टेंट पूरा खत्म नहीं हो पाता है तो, बट हम बोल सकते हैं कि अगर रिएक्टेंट पूरा खत्म हो गया तो रिएक्शन पूरी हो गई। अब मैंने आपको क्या बोला, रेट ऑफ रिएक्शन का मतलब क्या है? रेट ऑफ रिएक्शन का मतलब है बेटा जी change in concentration upon time. अब डेल्टा आर अगर मैं निकालने को बोलूं, डेल्टा आर क्या आएगा भाई? Final minus initial, 50 minus 100 is minus 50 mole per litre. और चेंज इन प्रोडक्ट कितना आएगा भाई? Final minus initial, 50 minus 0 is 50 mole per litre. और अगर आप रेट निकाल लोगे चेंज अपॉन टाइम तो ये क्या हो जाएगा? Minus 50 by time minus 10, है ना। और यहाँ से माइनस टेन मोल पर लीटर पर मिनट। और इधर अगर मैं बात करता हूँ, इधर से अगर आप रेट निकालना चाहो, rate is change upon time, change कितना है 50 और टाइम कितना लिया है 5, तो ये प्लस 50 हो जाएगा, सॉरी प्लस 10 हो जाएगा। अब मैं आपको काम की बात आता हूँ कि कभी भी कोई भी रेट ऑफ रिएक्शन जो है नेगेटिव नहीं हो सकती। अगर मैं यहां से देखूं तो रेट ऑफ रिएक्शन नेगेटिव आ रही है, तो हमें इसको पॉजिटिव करना पड़ेगा। तो आप हमेशा ही रिएक्टेंट के साथ एक नेगेटिव साइन डिफॉल्ट लेके चलते हो, क्योंकि rate of reaction, rate of concentration of reactant time के साथ घटती है, उसको प्लस करने के लिए ऑलरेडी हम एक माइनस अपनी तरफ से लेके चलते हैं रिएक्टेंट के केस में। तो अगर मैं रेट ऑफ रिएक्शन लिखना चाहूं और वो बराबर होता है बेटा रिएक्टेंट जितना घटता है प्रोडक्ट उतना बढ़ता है, तो यहां पर क्या हो जाएगा बुलबुलो, ये हो जाएगा माइनस डेल्टा कंसेंट्रेशन को ब्रैकेट में लिखते हैं, इन्हें बोलते हैं बेटा जी active mass bracket, delta R by delta T, और प्रोडक्ट को क्या लिखेंगे, plus delta P by delta T. Getting my point? ये माइनस हमने क्यों लगाया है, क्योंकि रिएक्टेंट की कंसेंट्रेशन माइनस में आएगी, उस माइनस को हम प्लस कर सके बस। अगर हमारे पास कोई रिएक्शन है, मान के चलो ये है हमारे पास reaction two x plus three y gives five Z, Z बोलते हैं इसको। और यहां पर अगर मैं आपको बोलूं रेट ऑफ रिएक्शन निकाल लो भाई, तो रेट ऑफ रिएक्शन देखिए बेटा ये रिएक्टेंट है, रिएक्टेंट टाइम के साथ डिक्रीज होते हैं, इनके साथ माइनस लेके चलेंगे, प्रोडक्ट टाइम के साथ इंक्रीज होता है प्लस लेके चलेंगे। कोएफिशिएंट हमेशा आप अपॉन में लगाते हो, तो ये क्या हो जाएगा minus one by two delta x by delta T, ये भी रिएक्टेंट ही है, तो minus one by three delta y by delta T, ये प्रोडक्ट है, so plus one by five delta Z by delta T. इस तरह से आप लोग किसी भी रिएक्शन के लिए रेट ऑफ रिएक्शन को एक्सप्रेस कर सकते हो। क्लियर है? आगे क्या लिखा हुआ है, the concentration of reactant decreases so it represent by negative sign, while the concentration of product increases it represented by positive sign. अच्छा, रेट ऑफ रिएक्शन की बात करें तो दो तरह की रेट ऑफ रिएक्शन होती है बेटा, एक होती है एवरेज रेट ऑफ रिएक्शन और एक होती है instantaneous rate of reaction. Average rate of reaction क्या होता है, change in molar concentration of reactant और product at a given interval of time. इसमें हम टाइम इंटरवल की बात करते हैं और इसमें हम किसकी बात करते हैं, at a given instant of time. Interval और इंस्टेंट में क्या होता है कि जैसे आ, समझो कि हम लोगों ने अभी विराट कोहली है, विराट कोहली ने वर्ल्ड कप खेला, अब 9 मैचों में उसने कितने रन बनाए हैं, मान लेते हैं 90 रन बनाए हैं, इतने ही कुछ होंगे, 90, 100, 110, ठीक है, इतने रन हैं, या 100 रन बनाए हैं, 180 मान लेते हैं, तो उसकी, और वो हर मैच में आउट हो गया, हुआ भी है, तो उसकी पर मैच की एवरेज बनती है 90 रन, 20 रन पर मैच, ठीक है, ये होता है एवरेज। जब हम एक लंबे टाइम इंटरवल की बात करते हैं। इंस्टेंट क्या होता है कि मैं बोलूं यार उसने फाइनल में कितने रन बनाए हैं, मान के चलो उसने फाइनल में 75 रन बनाए हैं, तो उसका इंस्टेंट उस टाइम ये था। गेटिंग माय पॉइंट और नोट? इंटरवल में हम बड़े टाइम ड्यूरेशन की बात करते हैं और इंस्टेंट में हम एक छोटे से टाइम की बात करते हैं। इसमें बड़े टाइम इंटरवल की बात करते हैं तो इसके चेंजेस को शो करने के लिए हम लोग डेल्टा का यूज करते हैं, ठीक है, और यहां पर हम लोग यूज करते हैं बेटा डेल का। किसका यूज करते हैं? डेल का, ठीक है। इस तरह से डेल ऐसे हो सकता है या फिर ऐसे भी हो सकता है, ठीक है। जैसे एक जगह पर रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बना है और आपको इसकी एवरेज रेट ऑफ रिएक्शन का एक्सप्रेशन देना है, तो minus delta R by delta T equal to plus delta P by delta T. और अगर इसकी इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ रिएक्शन का आपको एक्सप्रेशन देना है तो minus del R by del T equal to plus del P by del T आप लोग लिख सकते हो। अब सेम हर एक रिएक्शन के लिए हम लोग ऐसे कर सकते हैं, इसमें कुछ भी दिक्कत नहीं है। आप जनरली इसको प्रीफर करोगे अगर आपको नहीं बोला गया एवरेज रेट ऑफ रिएक्शन और अगर आपको नहीं बोला गया है इंटरवल, तो आप इसी को बोलोगे। अगर आपको कोई बोल दिया टाइम इंटरवल, इंटरवल मतलब एवरेज रेट ऑफ रिएक्शन की बात की जा रही है, ठीक है। एक रिएक्शन है two A give C plus D, इसकी रेट ऑफ रिएक्शन लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे भाई? अ, मैंने आपको बोला इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ रिएक्शन है, तो ये 2 है तो वन बाई टू होगा, रिएक्टेंट है तो minus, minus one by two D A by D T is equal to ये प्रोडक्ट है plus D C by D T, ये प्रोडक्ट है plus D D by D T. ये एक रिएक्शन है five B R negative, B R O three negative, six H plus three B R two, three H two, हो जाएगा कि नहीं बेटा? ये सारे रिएक्टेंट है तो इन सबके सामने माइनस का साइन लगेगा, कोफिशिएंट अपॉन में जाएंगे। ये प्रोडक्ट है तो इनके सामने प्लस का साइन लगेगा और कोफिशिएंट अपॉन में चले जाएंगे। Unit of rate of reaction अगर कभी निकालना है तो मैंने आपको बताया ना रेट ऑफ रिएक्शन क्या होता है, चेंज इन कंसंट्रेशन अपॉन में टाइम, यही होता है। कंसंट्रेशन की यूनिट क्या होती है बराबर मोल पर लीटर, और टाइम की यूनिट क्या हो सकती है, सेकंड हो सकती है, मिनट भी हो सकती है, सेकंड हो सकती है, मिनट हो सकती है और हार हो सकती है। तो यहां से क्या बन जाएगी rate of reaction, mole per litre per second या फिर mole per litre per minute, mole per litre per hour, ठीक है। आपको एक और रिएक्शन दे रखी है, इसको थोड़ा सा देख लेते हैं क्या कहना चाहिए reaction. A A plus B B gives C C है। यहां से आपको रेट ऑफ रिएक्शन अगर कभी निकालना है तो कैसे लिखेंगे, कोफिशिएंट अपॉन में, और रिएक्टेंट के लिए माइनस, प्रोडक्ट के लिए plus, minus one by A D A by D T, minus one by B D B by D T, plus one by C D C by D T, ये तो हो जाएगा। अब बेटा देखो, अगर ये तो रेट ऑफ रिएक्शन है, रेट ऑफ रिएक्शन में कोफिशिएंट अपॉन में चले जाते हैं। अगर आपको कभी बोला जाए disappearance of A, appearance of B, decomposition of A, formation of B, इस तरह से अगर कभी बात आने लगे, रेट ऑफ अपीयरेंस डिसअपीयरेंस की अगर बात हो तो वहां पर हमने कोफिशिएंट का यूज नहीं करना है। रिपीट कर रहा हूं, रेट ऑफ रिएक्शन निकालते हैं तो कोफिशिएंट अपॉन में जाते हैं, बट अगर कभी आपको अपीयरेंस डिसअपीयरेंस की बात की जाती है तो आप कोफिशिएंट का यूज नहीं करते हो। तो जैसे कि आपने यहां पर लिखा rate of disappearance of A, तो आप क्या लिखोगे, minus D A by D T, disappearance of B minus D B by D T, appearance plus में होती है plus D C by D T. अच्छा आगे बढ़ते हैं, तो आपको एक रिएक्शन दे रखी है, A plus two B gives three C plus two D, the rate of disappearance of B is this. आपको इसकी रेट ऑफ रिएक्शन निकालनी है, rate of change in concentration of A and C निकालना है। तो कैसे करेंगे, तो सबसे पहले rate of disappearance of B यानी कि minus D B by D T आपको दे रखा है, कितना दे रखा है, one by sorry one into ten की power minus two mole per litre per second. आगे बढ़ो तो आगे क्या दे रखा है बेटा आपको, सबसे पहले आप रेट ऑफ रिएक्शन का एक्सप्रेशन करते हो ऐसी रिएक्शन के लिए हो जाएगा, इस रिएक्शन के लिए रेट ऑफ रिएक्शन का expression minus one by one D A by D T two है, minus one by two D B by D T, three C है, plus one by three D C by D T, ये टू है, plus one by two D D by D T. बहुत बढ़िया भाई, हमने रेट ऑफ रिएक्शन लिख दिया। अब आप लोगों ने क्या निकालना है, rate of change in concentration of A. अब सिंस ए रिएक्टेंट है, minus D A by D T हो जाएगा। तो अब क्या कर सकते हो, अब आप ये देखो रेट ऑफ रिएक्शन हमने निकाल लिया। रेट ऑफ रिएक्शन आप किस तरीके से निकाल सकते थे, इस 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 तरीके से निकाल सकते थे। आपका थोड़ा थो, थोड़ा बहुत पता है minus D B by D T के बारे में, तो यहां से उठाओ minus one by two D B by D T, minus D B by D T की वैल्यू ये है बेटा वन बाई टू, तो ये सोल्व करके आएगा जीरो पॉइंट फाइव इंटू टेन की power minus two, point number one. अब आपको कंसंट्रेशन ऑफ ए निकालनी है, अब यानी कि आपको क्या निकालना, minus D A by D T, rate of reaction आपको पता है, तो इसमें और इसमें रिलेशन देख लो। अगर आपको रेट ऑफ रिएक्शन नहीं पता होता, पॉसिबल है कि आपको रेट ऑफ रिएक्शन निकालने को ना बोला जाए, फिर आपको जो पता हो उसको और जिसकी वैल्यू निकालनी हो उसको इक्वेट करते हैं। अभी आपको रेट ऑफ रिएक्शन पता है, इसकी वैल्यू हमें निकालनी है, तो इन दोनों को इक्वेट करेंगे और बस पुट कर दो। Change in concentration of C, तो रेट ऑफ रिएक्शन आपको पता है और ये रहा सी। आपको plus D C by D T निकालना है तो थ्री को उधर ले जाएंगे। रेट ऑफ रिएक्शन की वैल्यू कितनी रखी है आपको, आपने अभी कैलकुलेट खुद से ही की है, स्वयं की है, तो आ जाएगा 1.5 point five into ten की power minus two mole per litre per second. Unit लिखना कंपलसरी होता है। और आपको कुछ दे रखा है, जैसे एक जगह पर two A gives product, the concentration of A decreases from 0.5 mole per litre to 0.4 mole per litre in 10 minutes, calculate the rate during the interval. आप कैसे कैलकुलेट करोगे भाई, तो टू ए है, अगर आप इसकी रेट ऑफ रिएक्शन लिखना चाहो तो क्या लिखोगे, minus one by two delta A by delta T. Sir delta क्यों लिखा, डेल क्यों नहीं लिखा, इसने इंटरवल वर्ड यूज कर दिया है, ठीक है। अब दूसरी बात यह कह रहा है कि कंसंट्रेशन चेंज हुई है, कहां से कहां, 0.5 mole per litre to 0.4 mole per litre. Concentration में चेंज अगर आपको कभी भी निकालना है तो वो होगा हमेशा final minus initial. Final 0.4 है माइनस 0.5 है ना, तो ये कितना हो जाएगा माइनस 0.1, अपॉन में टाइम दिया गया है 10 मिनट है ना, तो इसको सॉल्व कर लेंगे, हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। इसके बाद है एक रिएक्शन आपको दे रखी है, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है ये, two N two five gives four N O two plus O two, the rate of formation दे रखी है, calculate the rate of reaction and the rate of disappearance of N two five दे रखा है। तो आपको रिएक्शन ये दे रखी है, इसकी रेट ऑफ रिएक्शन का एक्सप्रेशन दे दोगे minus one by two D N two five by D T, product है तो प्लस में plus one by four D N O two by D T plus D O two by D T. और आपको क्या दे रखा है बेटा, और अगर आप देखते हो तो आपको दे रखा है rate of formation of NO two, formation, decomposition, appearance, disappearance, ऐसे कुछ भी दे रखे हो तो उसमें कोफिशिएंट नहीं लगाते हैं। तो फॉर्मेशन है यानी कि बनता जाएगा, plus D N O two by D T की वैल्यू कितनी दे रखी है, two point eight into ten की पावर माइनस थ्री। सबसे पहला क्वेश्चन आप लोगों ने सॉल्व क्या करना है, यहाँ से रेट ऑफ रिएक्शन निकालनी है। तो रेट ऑफ रिएक्शन इस तरीके से निकाला जा सकता था, इस तरीके से निकाला जा सकता था, इस तरीके से निकाला जा सकता था। आप किससे निकालोगे, जिसकी वैल्यू आपको थोड़ी बहुत दे रखी है। आपको D N O two by D T value दे रखी है तो इससे आप लोग रेट ऑफ रिएक्शन निकालोगे, plus one by four D N O two by D T. D N O two by D T की वैल्यू है two point eight into ten की power minus three, one by four, तो ये हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद आप लोगों ने क्या निकालना है, disappearance of N two O five. Disappearance of N two O five यानी कि minus D N two O five by D T निकालना है। अब रेट ऑफ रिएक्शन में और D N two five by D T में ये रहा, minus D N two O five by D T निकालना है तो टू उधर चला जाएगा, तो टू इंटू में रेट ऑफ रिएक्शन कर दोगे। रेट ऑफ रिएक्शन कितनी है, सेवन पॉइंट जीरो, तो हो जाएगा फोर्टीन पॉइंट जीरो टेन की पावर माइनस फोर, या फिर साइंटिफिक नोटेशन में करोगे तो फोर्टीन को वन पॉइंट फोर टेन की पावर माइनस थ्री। नेक्स्ट और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, write the factors which affect rate of a reaction. तो सबसे पहला फैक्टर है कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट। थोड़ा पढ़ लेते हैं data. It is observed that rate of reaction decreases with time. We know that initially the concentration of reactant is maximum, so the rate of change in concentration is also maximum. As the concentration of reactant decreases, when the rate of reaction uh, also decreases. It means that, देखो सिंपल से बात आ रहा हूँ क्या होता है कि देखा गया है कि स्टार्टिंग में रिएक्टेंट बहुत ज्यादा होता है तो रिएक्शन की स्पीड भी ज्यादा होती है, और जैसे जैसे टाइम पास होता जाता है कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट घटती है। आटे रोटी वाला एग्जांपल मैंने दिया था, तो रिएक्शन की स्पीड भी घट जाती है। मैं इसका आपको एक बढ़िया एग्जांपल देता हूँ। Concentration is just like amount आप लोग बोल सकते हो, है ना। तो एक जगह पर आग लगी है, जंगल में आग लगती है, आपने बहुत नोटिस किया होगा हमारे इंडिया में जंगलों में बहुत आग लगती है और वो बहुत तेजी से फैलती जाती है। रीजन बिहाइंड दिस की आग लगने के लिए ऑक्सीजन चाहिए, है ना। फिर वो जो पेड़ होते हैं, जो ट्रीज होते हैं, वो फूक मारते हैं, बट उनको नहीं पता कि वो जो फूक मार रहे हैं उससे ऑक्सीजन निकल रही है, है ना। तो वो ऑक्सीजन भर भर के ऑक्सीजन फूक मारते हैं और भर भर के ऑक्सीजन आती है और भर भर के आग लग जाती है। कम टू द पॉइंट, एक जगह है जहां पर लिमिटेड सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन है, एक जगह है जहां पर एक्सेस सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन है। आग किस केस में ज्यादा लगेगी? ऑब्वियसली जहां पर एक्सेस सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन है। जितना रिएक्टेंट कम होगा बेटा, रिएक्शन की स्पीड भी उतनी ही कम होगी। अगली बात है temperature of system. Generally obviously देखो टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो 99% रिएक्शन की स्पीड बढ़ती ही है। एक दो एक्सेप्शनल केस कहां पर हो सकते हैं, जो एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। एक्सोथर्मिक रिएक्शन ऐसी रिएक्शन जिनको होने के लिए हीट रिलीज करनी पड़ती है और आप उसको टेम्परेचर सप्लाई कर रहे हो तो वो उसके लिए एक नॉन फेवरेबल केस हो जाता है। बट जनरली टेम्परेचर बढ़ाने से स्पीड ऑफ रिएक्शन बढ़ती है। डाटा ये बोलता है कि अगर आप 10 डिग्री राइज कर रहे हो टेम्परेचर में तो रेट ऑफ रिएक्शन जो है वो डबल हो जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट है बेटा नेचर ऑफ रिएक्टेंट। अलग अलग रिएक्टेंट की अलग अलग स्पीड ऑफ रिएक्शन होती है बेटा। जैसे आप देखो two N O plus O two, यहां पर ये रिएक्शन फास्ट है, two C O plus O two ये रिएक्शन जो है स्लो है, है ना। अब सर ये कैसे पता चलेगा हमें कोई रिएक्शन फास्ट है कोई रिएक्शन स्लो है? यहां पर एक कंसेप्ट काम करता है बेटा, एक्टिवेशन एनर्जी।
है ना। एक्टिवेशन एनर्जी, एक्टिवेशन एनर्जी किसे कहते हैं? एक्स्ट्रा एनर्जी जो रिक्वायर्ड होती है, ठीक है। मान के चलो कि मेरे पास अभी कोई फोन नहीं है, या मान के चलो मेरे पास अभी एस ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा है, ठीक है, अब मान के क्या चला है ही है मेरे पास, है ना। अब मैं एस ट्वेंटी फोर अल्ट्रा ले लूं या फिर फिफ्टीन प्रो मैक्स ले लूं, इसकी मार्केट वैल्यू हमने लगा दी कि मान के चलो सत्तर हज़ार है, ये मुझे मिलेगा एक लाख का और ये मुझे मिल रहा है वन पॉइंट फाइव एल का। तो ऑब्वियसली इस केस में मुझे कम एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ मनी चाहिए, इसमें हमें ज़्यादा अमाउंट ऑफ एक्स्ट्रा मनी चाहिए, तो ये ज़्यादा जल्दी पॉसिबिलिटी है कि ये चीज़ जल्दी हो जाएगी और ये चीज़ जो है बेटा लेट होने वाली है। आगे मूव करते हैं इफेक्ट ऑफ कैटलिस्ट। कैटलिस्ट का सिंपल है यार, कैटलिस्ट क्या होते हैं? वो केमिकल सब्सटेंस जो किसी भी रिएक्शन को स्पीड अप करते हैं और उन पे खुद पे कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। तो एक्चुअल में कैटलिस्ट करते क्या है? देखो बेटा, ये एक नॉर्मल रिएक्शन है जिसमें रिएक्टेंट से बन रहा है प्रोडक्ट। तो कैटलिस्ट क्या कर देते, अच्छा किसी भी रिएक्शन को होने के लिए ऐसे जाना पड़ता है, ये नॉर्मल रिएक्शन है, यहाँ पर होती है एनर्जी ऑफ रिएक्टेंट, ये होती है, ये पीक पॉइंट है, यहाँ तक पहुंचने के लिए थ्रेशोल्ड एनर्जी चाहिए, है ना। अब जो एनर्जी कम पड़ती है उसे बोलते हैं एक्टिवेशन एनर्जी। तो कैटलिस्ट क्या करते हैं, किसी भी रिएक्शन में एक टनल बना देते हैं, या कह लीजिए किसी भी रिएक्शन को एक शॉर्टकट प्रोवाइड करते हैं विद लोअर एक्टिवेशन एनर्जी। मान के चलो कि मैं second hand S twenty four ultra लेने लग जाऊं या सेकंड हैंड आईफोन फिफ्टीन प्रो मैक्स लेने लग जाऊं या चोर बाजार से लेने लग जाऊं, चोर बाजार से तो शायद पकड़ा जाऊंगा, सेकंड हैंड ले लेंगे तो सस्ता मिल जाएगा। क्लियर है। आगे मूव करते हैं surface area. Greater the surface area of reactant higher is the rate of reaction. आप बहुत सारे एग्जांपल ले सकते हो। एक बड़ा सा लकड़ी का पीस है, मान लो दस किलो लकड़ी का एक बड़ा टुकड़ा है और दूसरी जगह पर दस किलो लकड़ी से आपने पाउडर बना दिया, उसका बुरादा बना दिया, दोनों में अगर आग लगाओगे तो बुरादा जल्दी जलेगा क्योंकि उसका सरफेस एरिया ज्यादा है। दूसरा एग्जांपल लो, जैसे कि आपने एक किलो गुड़ ले लिया, एक किलो चीनी ले ली, चीनी का बूरा बना दिया, उसको पाउडर फॉर्म में ले लिया, दोनों को पानी में घोलने लगे तो जो बूरा है वो जल्दी घुलेगा। जितना ज्यादा सरफेस एरिया ऑफ रिएक्टेंट होता है उतनी ही रेट ऑफ रिएक्शन बेटा जी ज्यादा होती है। एक्सपोजर टू रेडिएशन की अगर बात करें, देखो बेटा हर एक जगह पर रेडिएशन की जरूरत नहीं है, बट जहां पर है वो रिएक्शन अच्छी स्पीड से हो जाती है। The rate of some reaction increases rapidly in the presence of radiations. और जो रिएक्शन रेडिएशंस की प्रेजेंस में होती है, सनलाइट की प्रेजेंस में होती है बेटा, उन रिएक्शन का स्पेसिफिक नाम होता है, उन्हें हम लोग बोलते हैं फोटोकेमिकल रिएक्शन। क्या बोलते हैं ब्रो? फोटोकेमिकल रिएक्शन। जैसे H two plus C L two dark में है तो रिएक्शन स्लो है, but H two plus C L two को अगर आप सनलाइट दे दोगे तो रिएक्शन अच्छी स्पीड से हो जाती है। अगला एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसका नाम है ब्रावो रेट लो। क्या बोलते हैं भैया? रेट लो बोलते हैं। रेट लो क्या बोलता है? ये किसी भी रिएक्शन की डिपेंडेंस बताता है ऑन कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट। ये तो हमें पता ही है कि rate of reaction concentration of reactant पे बढ़ती है, कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट पे डिपेंड करती है। जितनी कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट ज्यादा होगी रेट ऑफ रिएक्शन भी उतनी ज्यादा होगी। चलो इसको देखते हैं ये कहना क्या चाह रहे हैं। Rate of reaction is directly proportional to the product of molar concentration of reactant and each raise to the power their coefficient on which rate of reaction actually depends. देखो मैं इसको सिंपल वर्ड्स में समझाता हूं कि जैसे कि हमारे पास कोई रिएक्शन है, A A plus B B gives product. तो सबसे पहले भैया ने क्या बोला, सबसे पहले उन्होंने बोला कि जो रेट ऑफ रिएक्शन है, rate of reaction is directly proportional to the product of molar concentration of reactant. Reactant क्या है, A and B, each raise to the power their actual used concentration term, या फिर on which rate of reaction actually depend. ये डाटा हमें एक्सपेरिमेंटली पता चलता है, या फिर मैं भी तुम्हें सिखा दूंगा कैसे हम निकाल सकते हैं। जैसे हमें एक्सपेरिमेंट करने से पता चल गया कि इसका एक्चुअल यूज कितना है बेटा, इसका एक्चुअल यूज है अल्फा, इसका एक्चुअल यूज है बीटा, ये गिवन होगा आपको, ठीक है। तो इसकी पावर हम लोग क्या बनाएंगे, अल्फा, और इसकी पावर क्या बनाएंगे, बीटा। इसको हटाएंगे तो यहां से एक कांस्टेंट आएगा which is known as K, A की पावर अल्फा, बी की पावर बीटा, है ना। क्या है, रेट ऑफ रिएक्शन डिपेंड करेगा कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट पे, पावर क्या बनाओगे, एक्चुअल यूज्ड कंसंट्रेशन टर्म, या फिर concentration term on which rate of reaction actually depends. इस के को क्या बोलते हैं, इस के के कई सारे नाम फेमस हैं, इसको हम लोग बोलते हैं रेट कांस्टेंट, या फिर इसका एक और नाम होता है, आ, क्या बोल सकते हो, स्पेसिफिक रिएक्शन रेट, या फिर इसको क्या बोल सकते हो, वेलोसिटी कांस्टेंट, है ना। ये सब इसके नाम हो सकते हैं। Getting my point और not, I hope you are getting my point. अगर आपको इसको डिफाइन करना है तो किसी भी कांस्टेंट को डिफाइन कैसे करते हैं, इसके बाजू वालों को वन कर दो तो ये सामने वाले के इक्वल हो जाता है। क्या लिखोगे, rate constant is equal to rate of reaction when concentration of each reactant becomes unity. Clear है बेटा? देखो ये लिखा गया rate constant is equal to rate of reaction when concentration of each reactant becomes unity. अच्छा, ये जो अल्फा एंड बीटा है, अगर मैं इसको जोड़ दूंगा तो इसे बोलेंगे order. It is the sum of power according to rate law expression. Rate law के एक्सप्रेशन में जो पावर्स हैं अगर आप उनका सम कर देते हो, यही आपके पास ऑर्डर आ जाता है। अच्छा, रेट कांस्टेंट की बात करें तो रेट कांस्टेंट क्या है, मेन है, आ सकता है। Indicate the speed of reaction, greater the value of rate constant faster is the reaction. ये हमें स्पीड ऑफ रिएक्शन के बारे में बताता है, जितनी के की वैल्यू ज्यादा होगी उतनी फास्टर स्पीड ऑफ रिएक्शन होती है। Every reaction has a particular value of rate constant at a particular temperature. हर एक रिएक्शन के लिए रेट कांस्टेंट की वैल्यू फिक्स होती है और इसकी वैल्यू डिपेंड करती है ऑन टेम्परेचर। एक रिएक्शन में टेम्परेचर फिक्स है तो उसका रेट कांस्टेंट फिक्स रहेगा, बट अगर आपने उसी रिएक्शन में टेम्परेचर को चेंज किया तो कंसेंट, रेट कांस्टेंट भी चेंज होगा। टेम्परेचर बढ़ाया तो रेट कांस्टेंट बढ़ेगा, टेम्परेचर घटाया तो रेट कांस्टेंट भी घटेगा। The rate constant for the same reaction differ with temperature. The value of rate constant for a reaction doesn't depends upon concentration of reactant. Concentration of reactant पे डिपेंड नहीं करती है इसकी वैल्यू, इसकी वैल्यू डिपेंड करती है बेटा जी टेम्परेचर पे। The unit of rate constant is depend on the order of reaction. और सिंपल सा फॉर्मूला होता है K is equal to mole per litre की पावर वन माइनस एन पर सेकेंड। या फिर अगर आपके पास कोई रिएक्शन गैसियस है, एटमॉस्फेरिक की पावर वन माइनस एन पर सेकेंड। बेटा ये फॉर्मूला भी आप लोग लिख सकते हो। अच्छा, अगली बात होती है molecularity of a reaction. Molecularity of reaction बेटा कोलिजन थ्योरी पे डिपेंड करती है। कोलिजन थ्योरी क्या बोलती है, for a reaction to occur, for a reaction to, यहीं पे लिख देता हूं मैं, for a reaction to occur Reaction to occur, reacting molecule, reacting molecule must come, must come closer to each other and collide with each other to form product. अगर किसी भी रिएक्शन को होना है तो रिएक्टेंट को पास आना पड़ेगा, उनको आपस में टकराना पड़ेगा, तभी आपके पास प्रोडक्ट बनेगा, है ना। और यहां पर हमारे दो तरह के कोलिजन हो सकते हैं बेटा, एक हो सकता है इफेक्टिव कोलिजन, एक हो सकता है अनइफेक्टिव कोलिजन। नाम से ही क्लियर है, इफेक्टिव कोलिजन क्या है बेटा, जहां पर रिएक्टेंट आपस में टकराएंगे और उनसे प्रोडक्ट बनेगा। अनइफेक्टिव कोलिजन कौन से होंगे, जहां पर रिएक्टेंट टकराएंगे बट उनसे प्रोडक्ट नहीं बन पाएगा। ऐसा क्यों? क्योंकि दो बैरियर होते हैं बेटा, एक होता है ओरिएंटेशन बैरियर, ओरिएंटेशन बैरियर, और दूसरा होता है एनर्जी बैरियर, एनर्जी बैरियर। ठीक है, रिएक्टेंट को प्रॉपर ओरिएंटेशन होना चाहिए, सही जगह से टकराना चाहिए और एक बढ़िया एनर्जी के साथ टकराना चाहिए। ये नहीं कि बहुत मान के चलो हमने किसी विलन को मारना है, विलन को मारना तो उसको गोली मारनी पड़ेगी। अब गोली सही लगेगी, सही स्पीड से लगेगी तो मर जाएगा, नहीं लगेगी तो नहीं मरेगा। एग्जांपल देते हैं कि गोली उसको इधर से छू के चली गई, ये प्रॉपर ओरिएंटेशन नहीं है, इधर से नहीं मरेगा वो, है ना, इधर लगनी चाहिए, इधर लगनी चाहिए। ज्यादा वायलेंस को प्रमोट कर दिया मैं ना, साउथ इंडिया की फिल्म देख ली यार, ज्यादा वो हो गया। <laughs> आई होप आप रिलेट कर पा रहे हो, ठीक है। तो और प्रॉपर एनर्जी के साथ होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि तुमने बंदूक में से गोली निकाली और हाथ से मार दी, ले <laughs> ऐसे मर जाएगा क्या वो? वो प्रॉपर बढ़िया स्पीड से जानी चाहिए। और ऐसा नहीं है कि वो बंदा पांच किलोमीटर खड़ा और तुम घर से ताना मारो धा, है, दिक्कत हो जाएगी। तो प्रॉपर ओरिएंटेशन होनी चाहिए, प्रॉपर एनर्जी भी होनी चाहिए। अच्छा, अब मोलिकुलरिटी क्या बोलती है? The total number of atoms, ions, molecule of the reactant which collide effectively to give product is termed as its molecularity. कितने number of atom, ion, molecule एक दूसरे के साथ टकरा रहे हैं to form product is called molecularity. अगर कहीं पर एक रिएक्टेंट है तो मोलिकुलरिटी वन है, यूनिमोलिकुलर रिएक्शन है। दो रिएक्टेंट है तो मोलिकुलरिटी टू है, बायोमोलिकुलर रिएक्शन है। अगर रिएक्टेंट तीन है तो मोलिकुलरिटी थ्री है, ट्राइमोलिकुलर रिएक्शन है। तीन से ज्यादा रिएक्टेंट साइमल्टेनियसली कोलाइड नहीं कर सकते। यहां पर एक वर्ड शायद मिसिंग है, याद रखिए, simultaneously number of atom, ion, molecule that must collide with each other simultaneously to form product. तीन से ज्यादा रिएक्टेंट को साइमल्टेनियस कोलिजन नहीं पॉसिबल है, तो तीन से ज्यादा मोलिकुलरिटी भी पॉसिबल नहीं है बेटा। यहां पर कुछ एग्जांपल है, जैसे इधर एक ही रिएक्टेंट है, मोलिकुलरिटी वन है, दो है तो मोलिकुलरिटी टू है, यहाँ पर थ्री है। ये एक बिल्कुल थ्योरेटिकल कंसेप्ट है, किसी रिएक्शन को देख के आप उसकी मोलिकुलरिटी को इजीली प्रिडिक्ट कर सकते हो।
ऑर्डर ऑफ रिएक्शन हम लोग बता चुके हैं, is defined as the sum of power to which the concentration term are raised in rate law expression. ऐसा था, अगर ए की पावर एम है, बी की पावर एन है, तो ऑर्डर क्या हो जाएगा, एम प्लस एन। अगर विद रिस्पेक्ट टू ए की बात करूं तो वो एम है, विद रिस्पेक्ट टू बी की बात करूं तो वो एन है। जैसे कि ये क्वेश्चन है, ऐसे ऐसे क्वेश्चन आए हैं जनरल एग्जाम के अंदर कि ए की पावर वन बाई टू है, बी की पावर टू है, तो इसका ऑर्डर क्या होगा, इस order is sum of power, तो ये हो जाएगा टू एंड हाफ या फिर टू पॉइंट फाइव। बड़ा फेमस क्वेश्चन बन जाता है, what is the difference between order and molecularity. Simple समझो, ऑर्डर किसे कहते हैं, the sum of power of concentration of reactant in rate law expression. Rate law के एक्सप्रेशन में जो पावर्स हैं उनका सम। मोलिकुलरिटी क्या है, number of reacting species which must collide simultaneously. Order of reaction की वैल्यू जीरो भी हो सकती है, ऐसा पॉसिबल है कि कोई भी रिएक्शन जो है रिएक्टेंट पे डिपेंड ना करे किसी भी रिएक्शन की स्पीड, है ना। जो कैटलिस्ट वाली बहुत सारी रिएक्शन ऐसी होती हैं जिसकी स्पीड सिर्फ कैटलिस्ट पे डिपेंड करती है, रिएक्टेंट का रोल ही नहीं होता, ठीक है। But molecularity is always a whole number value, zero नहीं होगा उसमें, ठीक है। Order of reaction is an experimental concept, experimental data होता है तभी हमें किसी रिएक्शन का ऑर्डर पता चलता है। मोलिकुलरिटी क्या है बेटा, एक थियोरेटिकल कंसेप्ट है। ये क्या है, एक्सपेरिमेंटल कंसेप्ट है, और ये क्या है, एक थियोरेटिकल कंसेप्ट है। Order is applicable to elementary as well as on complex reaction. किसी भी कॉम्प्लेक्स रिएक्शन या एलिमेंट्री रिएक्शन का ऑर्डर निकाला जा सकता है, बट कॉम्प्लेक्स रिएक्शन की मोलिकुलरिटी नहीं निकाली जा सकती क्योंकि वो बहुत सारे स्टेप में है, आपको एलिमेंट्री रिएक्शन ही देखनी पड़ती है। Molecularity is applicable to elementary reaction only. Order can be zero, molecularity कभी भी जीरो नहीं हो सकती। Order can be fractional, molecularity can't be fractional. Order की वैल्यू नेगेटिव भी हो सकती है कुछ केसेस में, मोलिकुलरिटी की वैल्यू नेगेटिव नहीं हो सकती बेटा। आगे मूव करते हैं बेटा जी, यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल दिए गए हैं जीरो ऑर्डर की रिएक्शन का, फर्स्ट ऑर्डर की रिएक्शन का, सेकंड ऑर्डर की रिएक्शन का, है ना, ये है। अच्छा, अगर आपको रेट कांस्टेंट की यूनिट निकालनी है फॉर डिफरेंट ऑर्डर, इसका फॉर्मूला हमने बता दिया था, मोल पर लीटर की पावर वन माइनस एन पर सेकंड है, ठीक है, एटीएम की power one minus n per second. जैसे जीरो ऑर्डर है, जीरो ऑर्डर यानी कि एन की वैल्यू जीरो हो जाएगी, तो यहाँ पर मोल पर लीटर की power one minus zero per second, one minus zero, sorry bro ये क्या हो गई, वन माइनस जीरो तो वन ही रहेगा, तो यहाँ से mole per litre per second. First order के लिए एन की वैल्यू वन हो जाएगी, तो वन माइनस वन, फॉर्मूला ये है ना, mole per litre one minus n per second, one minus one zero हो जाएगा, अगर किसी भी चीज की पावर जीरो तो वो चीज वन हो जाती है, तो यहाँ से यूनिट बन जाएगी पर सेकंड, ठीक है। अगला है ऑर्डर अगर टू है, one minus two, one minus two is minus one, minus one को अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो मोल की पावर माइनस वन, लीटर की पावर वन पर सेकंड। अगर ऑर्डर आपका फ्रैक्शनल है one by two, three by two कुछ भी हो सकता है, तो mole per litre one minus one by two, one minus one by two is minus one by two, minus one by two को अंदर जब मल्टीप्लाई करेंगे तो जहां तक मुझे लगती है one minus one by two is minus one by two नहीं होता, वन बाई टू होता है, तो मोल की पावर वन बाई टू, लीटर की power minus one by two per second हो जाएगी। अब मैं आपसे एक छोटा सा क्वेश्चन और पूछ लेता हूँ, है ना, क्वेश्चन पूछेंगे बेटा तभी आपकी प्रैक्टिस होगी। हम्म, फर्स्ट ऑर्डर के लिए प्रेशर की टर्म्स में रेट कांस्टेंट की यूनिट क्या होगी? ये प्रेशर की टर्म्स में होती है। फर्स्ट ऑर्डर के लिए प्रेशर की टर्म्स में रेट कांस्टेंट की यूनिट बेटा जी क्या होने वाली है। अब देखते हैं इंटीग्रेटेड रेट इक्वेशन। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं integrated rate equation for first order. क्या होती है फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन भाई? Those reaction whose rate depends upon one concentration term of reactant. ऐसे जीरो ऑर्डर किसे कहेंगे? Zero concentration term of reactant पे जो डिपेंड करते हैं। सेकंड ऑर्डर रिएक्शन किसे कहेंगे? Those reaction which depends upon two concentration term of reactant, है ना। एक्सप्रेशन इंपॉर्टेंट नहीं है बेटा, फिर भी मैं आपकी सहूलियत के लिए एक बार बताता हूं कि जैसे रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बनता है, रेट ऑफ रिएक्शन अगर फर्स्ट ऑर्डर किया तो आर की पावर वन हो जाएगा। रेट ऑफ रिएक्शन लिखने का एक तरीका यह भी था कि आप लिख सकते हो minus D R by D T is equal to K R. R वाली टर्म्स को एक तरफ ले जाओ, minus D R by R और ये डी टी उधर चला जाएगा के डी टी। इसके बाद दोनों, दोनों साइड इंटीग्रेशन करोगे, minus integration of D R by R, constant बाहर करते हैं, integration of D T, D R by R की इंटीग्रेशन आएगी एल एन आर और डी टी की इंटीग्रेशन आएगी टी, और इंटीग्रेशन जब भी करते हैं साथ में कांस्टेंट आता है जिसे बोलते हैं इंटीग्रेशन कांस्टेंट। इसको आई से रिप्रेजेंट कर सकते हो, इसको आप सी से रिप्रेजेंट कर सकते हो। अगर आपको इस इंटीग्रेशन कांस्टेंट की वैल्यू निकालनी है तो टाइम को जीरो मानना पड़ेगा, और अगर टाइम जीरो मानना है तो आर हो जाएगा R naught, where R naught means होता है zero change in concentration term of reactant, in concentration of reactant, या फिर इनिशियल कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट। भैया रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बनने में कुछ तो समय लगेगा, अगर हम उस रिएक्शन को समय ही नहीं देंगे तो सिंपल सी बात है कि भाई जीरो ही चेंज आएगा उधर से, तो है कि नहीं, उधर से क्या आने वाला भैया, जीरो चेंज आएगा। यही बात हम लोग लिख रहे हैं। आगे मूव करते हैं, तो टी आपने जीरो पुट कर दिया तो ये सारा जीरो हो जाएगा और आर की जगह पे ये हो जाएगा minus L N R naught, I की वैल्यू आ गई। अब आप इस आई की वैल्यू इस इक्वेशन में पुट करोगे बेटा, है ना, तो minus L N R equal to K T और आई की जगह पर minus L N R naught. अब एल एन वाली टर्म से एक तरफ ले गए, L N R naught minus L N R is equal to K T, तो एक फॉर्मूला तो बन गया, ये ग्राफ में कई बार यूज हो जाता है, ठीक है। Log x minus log y क्या होता है, log x by y, L N R naught by R is equal to K T. L N को अगर मैं लिखना चाहूं तो 2.303 log भी लिख सकता हूं, तो आपने इस एल एन को क्या लिख दिया, 2.303 log के को इधर ले आए, टी के लिए सोल्व कर दिया, ठीक है। बट आप इसके न्यूमेरिकल्स के लिए सबसे बढ़िया फॉर्मूला क्या रहता है बेटा, T is equal to 2.303 by K log A by A minus X. Generally question इस फॉर्मूला से बनते हैं, बहुत सारे न्यूमेरिकल इस फॉर्मूला से पूछे गए हैं। मैं दोबारा से इस फॉर्मूला को लिख रहा हूं, T is equal to क्या है, 2.303 by K log A by A minus X, या फिर k के लिए अगर मैं सोल्व करूं 2.303 by K log A by A minus X. A का मतलब क्या होता है बेटा, इनिशियल कंसेंट्रेशन। इनिशियल कंसेंट्रेशन अगर परसेंटेज में बात है तो हमेशा 100 लेके चलोगे, और अगर फ्रैक्शन में बात है तो 1 लेके चलोगे। एक्स का मतलब क्या होता है, चेंज इन कंसेंट्रेशन, कि कितना चेंज आया है। जैसे मैं आपको बोलता हूं कि आप टी 75% का एक्सप्रेशन दीजिए, इसका मतलब है कि अगर 75% रिएक्शन कंप्लीट हो जाए तो उसका एक्सप्रेशन क्या रहेगा, तो क्या रहेगा ब्रो, T seventy five is equal to two point three zero three by K log A यानी इनिशियल जो कि हंड्रेड होगी, और ये हंड्रेड माइनस कितनी चेंज हो चुकी है भाई, सेवेंटी फाइव। क्लियर है? अगर मैं आपको कोई बोलता हूँ टी नाइनटी नाइन परसेंट का एक्सप्रेशन दीजिए, तो टी नाइनटी नाइन का एक्सप्रेशन क्या हो जाएगा, two point three zero three by K log A यानी इनिशियल हंड्रेड और ए माइनस एक्स यानी कि हंड्रेड माइनस नाइनटी नाइन। बेटा ऐसे क्वेश्चन जब भी आपसे पूछे जाते हैं तो पहली क्वेश्चन से आप के की वैल्यू निकालते हो और अगले में के की वैल्यू पुट करके सोल्व कर देते हो। जनरली आपको टी सेवेंटी फाइव एक वाला टी दे रखा होगा, आपको बोला जाता है कि टी एक रिएक्शन को ट्वेंटी परसेंट कंप्लीट होने में ट्वेंटी फाइव मिनट लगते हैं, तो बताओ सिक्सटी परसेंट कंप्लीट होने में कितना टाइम लगेगा। मतलब दो रिलेशन बनाने होंगे, पहले वाले से रेट कांस्टेंट की वैल्यू निकालते हैं, दूसरे वाले में उसको पुट करते हैं। जैसे अगर आपको सेवेंटी फाइव दे रखा होता है और टी नाइनटी नाइन निकालना होता तो कैसे निकालते, यहाँ से के की वैल्यू निकालते और इधर पुट करके टी नाइनटी नाइन को हम लोग सोल्व करते हैं। इस तरह से क्वेश्चन होते हैं। अब बात कर लेते हैं जीरो ऑर्डर की। जीरो ऑर्डर रिएक्शन किसे कहेंगे? Those reaction whose rate doesn't depends upon concentration of reactant, या कह सकते हो zero concentration term of reactant. तो रिएक्टेंट से प्रोडक्ट रेट ऑफ रिएक्शन का एक्सप्रेशन क्या दोगे, आर की पावर जीरो और जीरो है तो वन होता है वो, तो rate of reaction is equal to क्या हो जाएगा, के, प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट को हटाएंगे और इसको हम ये भी लिख सकते हैं minus D R by D T. इसके बाद क्या करेंगे, डी टी को उधर ले जाओ, minus D R K D T, integration करेंगे, डी आर की इंटीग्रेशन बनेगी आर और के डी टी की इंटीग्रेशन बनेगी टी प्लस में आई, इस आई की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। To get the value of I, time को मान लेंगे जीरो, आर हो जाएगा are not, तो टी की वैल्यू जीरो पुट कर दी तो आई की वैल्यू क्या आ जाएगी, आर की जगह पे आपने are not, ठीक है। तो यहां से क्या बन गया बेटा, minus R is equal to K T plus I, ये वाला फॉर्मूला है, minus R is equal to K T plus I, I की वैल्यू पुट कर दी, are not को उधर लगे, R naught minus R is equal to K T, है ना। अगर आप टी के लिए सोल्व करना चाह रहे हो R naught minus R by T is equal to K, और अगर आप टी के लिए सोल्व करना चाह रहे हो तो R naught minus R by K, इस तरह से। यहाँ पे एक छोटा सा पॉइंट आपको और समझना चाहिए, हाफ लाइफ पीरियड आपसे पूछा जाता है। हाफ लाइफ ऑब्वियसली हाफ, आधी जिंदगी, आधी जिंदगी का मतलब क्या है, जब आपका आधा रिएक्टेंट खत्म हो चुका हो, ठीक है। क्या लिखा गया है, the time in which the concentration of a reactant is reduced to one half of its initial concentration, या it is the time in which half of the reactant consumed, ठीक है। तो इसको रिप्रेजेंट किया जाता है टी वन बाई टू से। अगर आप फर्स्ट ऑर्डर के लिए इसका एक्सप्रेशन दोगे, जैसे कि यहां पर हम लोग इसको एक्सप्रेस कर रहे हैं फॉर फर्स्ट ऑर्डर और यहां पर इसको एक्सप्रेस किया गया है फॉर जीरो ऑर्डर। कैसे एक्सप्रेशन दिया जा सकता है बेटा? फर्स्ट ऑर्डर के लिए टी का फॉर्मूला क्या होता है, two point three zero three by K log R naught by R, where R naught is initial, R means concentration में जो भी चेंज आया है। तो टी को टी हाफ रखेंगे और ये आर क्या हो जाएगा, इनिशियल का हाफ यानी कि are not by two. T क्या लिखोगे, टी वन बाई टू, और आर को क्या लिखोगे, are not by two. तो इस आर की जगह पर जब आप are naught by two put करोगे, are not से are not cancel हो जाएगा, टू बचेगा, लॉग टू की वैल्यू होती है zero point three zero one zero, और जब आप इस सारे को बेटा जी सोल्व करोगे तो टी हाफ का फॉर्मूला आएगा zero point six nine three by K. आपसे कई बार पूछ लिया जाता है कि कौन से ऑर्डर के लिए half life concentration of reactant पे डिपेंड नहीं करती है, तो बेटा फर्स्ट ऑर्डर है जिसका हाफ लाइफ रिएक्टेंट पे डिपेंड नहीं करता। आप देखो तो इधर कहीं भी रिएक्टेंट का रोल ही नहीं है, क्लियर है। अब आगे बढ़ो, अ, अगर आप जीरो ऑर्डर के लिए तो करो तो जीरो ऑर्डर का फॉर्मूला क्या था, R naught minus R by K, है ना। तो आर टी क्या पुट करोगे, T one by two, R क्या पुट करोगे, आर नॉट बाई टू। भैया हाफ लाइफ किसे कहते हैं, जिसमें इनिशियल कंसेंट्रेशन का हाफ हो चुका हो, तो इनिशियल कंसेंट्रेशन का हाफ कर दोगे, R naught minus R naught by two, by में के है, तो ये टू are not में से एक are not जाएगा तो आर नॉट बाई टू के बचेगा। मैथमेटिकल है ये, मैथमेटिकली है ये, आराम से हो जाएगा, ठीक है। और अगर नहीं भी आता है तो फाइनल फॉर्मूला आप लोग याद रख सकते हो, ठीक है। कोलिजन फ्रीक्वेंसी अभी दो मिनट बाद पढ़ेंगे, पहले तो एक दो टॉपिक और है। अच्छा बेटा एक ग्राफ है, प्लीज हाथ जोड़ रहा हूं, इसको एक बार आराम से समझो। अगर कंसंट्रेशन वर्सेस रेट का ग्राफ बनाए जीरो ऑर्डर के लिए, तो जीरो ऑर्डर में जो रेट होती है, स्पीड ऑफ रिएक्शन होती है, वो कंसंट्रेशन पे डिपेंड ही नहीं करती, है ना। और फर्स्ट ऑर्डर के लिए भैया रेट तो डिपेंड करता है ना, हाफ लाइफ डिपेंड नहीं करता फर्स्ट ऑर्डर का कंसंट्रेशन पे, है ना। फर्स्ट ऑर्डर का हाफ लाइफ डिपेंड नहीं करता है कंसंट्रेशन पे, बट रेट डिपेंड करता है, है ना। हम ये लिखते हैं those reaction whose rate depends upon one concentration term of reactant. और इसमें क्या था, जीरो ऑर्डर की अगर रेट की डिफाइन करें तो those reaction whose rate is independent on concentration of reactant, या फिर which depends upon zero concentration term of reactant, इधर डिपेंड नहीं करता है, ठीक है। और कंसंट्रेशन वर्सेस टाइम का ग्राफ बनाए तो इस तरह से बेटा फॉर्मूला याद रख लेना यार, हाँ ठीक है, वो आपके लिए ज्यादा सही रहेगा। इसका स्लोप होता है माइनस के। बाकी ग्राफ के में ना मैंने एक डिटेल में क्लास ले रखी है, मैं रिक्वेस्ट, वैसे तो इनको याद रख लो, तीन चार ग्राफ है, बट मैंने एक बहुत डिटेल क्लास ले रखी है पूरी केमिस्ट्री, आप जस्ट सर्च कर लेना graph of chemistry by Bharat Panchal, ठीक है। और ये लोग वोग वाला कंसेप्ट आने लगे तो it means वो फर्स्ट ऑर्डर की बात की जा रही है, और इसका स्लोप होता है माइनस के बाय two point three zero three, ठीक है। ये डिक्रीजिंग ग्राफ होता है, इनका स्लोप नेगेटिव होता है। आगे मूव करते हैं pseudo first order reaction. Pseudo नाम आप लोगों ने कभी ना कभी सुना होगा, शूडो मींस होता है नकली, धोखा, है ना। Those reaction which are not truly of first order but under certain condition become reaction of first order are called pseudo first order reaction. ऐसी रिएक्शन जो एक्चुअल में फर्स्ट ऑर्डर की नहीं होती बट कुछ खास परिस्थितियों के अंदर, कुछ खास सर्कमस्टांसेस के अंदर वो फर्स्ट ऑर्डर की बन जाती है, उन्हें हम लोग फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन बेटा जी बोल सकते हैं, ठीक है। इन रिएक्शन की खास बात क्या आती है कि इनका मोलिकुलरिटी टू होती है और इनका ऑर्डर वन होता है। दूसरी खास बात क्या होती है कि इनमें से एक रिएक्टेंट बहुत ज्यादा होता है, एक रिएक्टेंट बहुत कम होता है। जो रिएक्टेंट रिएक्शन की स्पीड होती है वो सिर्फ कम वाले पे ही डिपेंड करती है। Getting my point और नॉट? देखो यार आ, क्या होता है ऑर्डर भाई, जो रिएक्टेंट एक्चुअल में यूज हो चुका हो, अब जिसकी कंसंट्रेशन बहुत ज्यादा है वो तो यूज हो ही नहीं पाएगा, उसका तो बहुत थोड़ा सा हिस्सा यूज हो पाएगा। अगर कोई करोड़ोपति है, है ना, उसका एक रुपया चला जाए तो उसको फर्क नहीं पड़ेगा, और किसी के पास है ही एक रुपया, तो जिसकी कंसंट्रेशन स्मॉल होती है वो यूज हो जाता है, तो रेट हमेशा उस पर डिपेंड करती है। एग्जांपल देता हूं, तो रेट क्या, क्या होता है, उस रिएक्टेंट पे डिपेंड करती है जिस पे फर्क पड़ा हो। मान के चलो कि मैं हूं और मेरा दोस्त है, ठीक है, हम स्कूल में थे, तो क्या है, ये अपने भारत जी हैं, और एक मेरा दोस्त है जिसका नाम एस से स्टार्ट होता है, कुछ भी एग्जाम्पल मान लेते हैं, ठीक है। मैं करोड़पति बन चुका हूँ, बट भाई बुरी संगत में पड़ चुका था, वो भी नहीं बना करोड़पति, ठीक है। तो हम लोगों ने कैंटीन में जैसे पार्टी करते थे, अब भी वैसी पार्टी करने वाले हैं। तो मैंने कहा भाई स्कूल में कॉन्ट्री करके करते थे, है ना, मिला के पैसे, तो अब मिलाएंगे। अब बेचारे के पास 20 रुपये हैं, करोड़ रुपए हैं, 20 रुपये का एक समोसा मैंने ले लिया, 20 रुपये का एक समोसा उसने ले लिया, ठीक है, और समोसा खा के ओके बाय बाय। तो then क्या हुआ, फ़र्क इस पर पड़ा है, यहाँ पर फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। ये जस्ट फॉर फन एक एग्जाम्पल लिया गया है। यहाँ पर हाइड्रोलिसिस ऑफ सुक्रोज की बात करते हैं, जो हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था, इसे acid catalyse inversion of cane sugar बोल सकते हैं। ये शुगर का फॉर्मूला है, इसमें पानी डाला तो जीएफ बन जाएगा, जीएफ मतलब ग्लूकोज एंड फ्रुक्टोज। बेटा इसकी कंसंट्रेशन स्मॉल है और वाटर की कंसंट्रेशन एक्सेस है, तो वाटर पे डिपेंड नहीं करेगा, डिपेंड करेगा सिर्फ और सिर्फ शुगर पे। उसके बाद acid catalyse hydrolysis of ethyl acetate है, ये इथाइल एसीटेट है बेटा, इसमें पानी डाल दिया, ये एक्सेस में है पानी और ये किसमें है, स्मॉल अमाउंट में है, तो ये बन जाएगा C H three C W H and C two H five O H. तो आप लोग क्या ऑब्जर्व करोगे कि इसकी रेट किस पे डिपेंड करेगी बेटा, जो स्मॉल अमाउंट में, ये मैंने बोला भी है। और कुछ डाटा लिखा गया है, both of the above reactions are bimolecular but are found to be first order because water is present in such a large excess that its concentration remains almost constant during the reaction. यही लिखा गया है कि यार वाटर इतना ज्यादा है कि इसकी कंसंट्रेशन पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, और हम उसको देखते हैं कि जिसकी कंसंट्रेशन चेंज हो रही हो, क्लियर है। इसके बाद कोलिजन थ्योरी की बात करते हैं। मैंने कोलिजन थ्योरी पे कमेंट स्टार्टिंग में कर दिया था। क्या होती है collision theory? There must be collision between reacting molecule to bring about a chemical change, larger the number of collision faster is the reaction. अब एक होता है कोलिजन फ्रीक्वेंसी, Z से इसको रिप्रेजेंट करते हैं। क्या होती है कोलिजन फ्रीक्वेंसी बेटा? Number of collisions taking place per second per unit volume. एक गिवन वॉल्यूम के अंदर एक सेकंड के अंदर कितनी बार रिएक्टेंट आपस में टकरा जाते हैं, वही उसकी कोलिजन फ्रीक्वेंसी है। एक होता है इफेक्टिव कोलिजन, बताया था those collision as a result of which product is formed. Ineffective collisions कौन से होते हैं? Those collisions as a result of which no product is formed. Effective collisions कौन से होंगे? Those collisions which result in the formation of product, है ना। और number of effective collision depend करते हैं दो बातों पे, ओरिएंटेशन बैरियर पे, एनर्जी बैरियर पे। ओरिएंटेशन बैरियर क्या होता है बेटा? Colliding molecule should have proper orientation during collisions, only then the new bonds between particular atoms will be formed. जैसे NO2 CO से, CO से आपका NO और CO2 बना है, बट उसके लिए जरूरी है कि क्या इनकी बढ़िया तरीके से क्या हो भाई, कोलिजन हो, है ना, C के साथ O जाए तब। अगर N और C आपस में टकरा गए तो प्रोडक्ट नहीं बनने वाला है, तब ये ऐसे कैसे ही रहेगा, इनफेक्टिव कोलिजन है, required products are not formed. जब ये ऑक्सीजन के साथ ये टकराया कार्बन तो बना CO2 और ये NO बच गया इधर, बट अगर नाइट्रोजन और कार्बन टकरा गए तो इन्होंने आपस में बॉन्ड नहीं बनाना था, ठीक है। When collision between carbon and oxygen takes place only then it is an effective collision, but if collision is in between oxygen and nitrogen और oxygen and oxygen then collision is ineffective. अगला है थ्रेशोल्ड एनर्जी। थ्रेशोल्ड एनर्जी क्या होती है बेटा? किसी भी रिएक्शन में अगर प्रोडक्ट बनाना है, रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बनाने के लिए उसको एक पीक पॉइंट को क्रॉस करना होता है, ठीक है, इसी को हम लोग थ्रेशोल्ड एनर्जी बोलते हैं कि हाँ यार ये एनर्जी तो होनी चाहिए तभी प्रोडक्ट बनेगा। The minimum energy which must be possessed by colliding molecule so that collision can result in the formation of product is called threshold energy. और थ्रेशोल्ड एनर्जी किस पे डिपेंड करती है? रिएक्टेंट की एनर्जी में एक्टिवेशन एनर्जी जोड़ देते हैं, बस यही है बेटा। आगे मूव करते हैं, आ, कुछ मिसिंग तो नहीं है। हम्म, ग्राफ मैंने आपको बोल दिया है कि अच्छे से पढ़ लेने हैं, ये मैं पढ़ा चुका हूं आप लोगों को। चलो एक आ जाता है effect of temperature on rate of reaction. ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि जो आपकी रेट ऑफ रिएक्शन है वो डिपेंड करती है टेम्परेचर पे। किस तरह से डिपेंड करती है कि with every 10 degree rise in temperature rate of reaction increase by 2 times, है ना। जब भी टेम्परेचर को 10 डिग्री का राइज देंगे रिएक्शन की स्पीड डबल होती चलेगी। इसके बारे में ज्यादा ज्ञान दिया दादा ने, जिनका नाम था आरहेनियस, है ना। उन्होंने क्या बोला, K is directly proportional to E की power minus E A R T. ठीक है, के इसको हटाएंगे तो यहां से आएगा ए ई की power minus E A R T. A को हम लोग क्या बोल सकते हैं, आरहेनियस कांस्टेंट बोल सकते हैं, इसको प्री एक्सपोनेंशियल फैक्टर भी बोल सकते हैं, या फिर इसको फ्रीक्वेंसी फैक्टर भी बोल सकते हैं। और तो सब सिंपल सी टर्म है। ई ए का मतलब एक्टिवेशन एनर्जी होता है बेटा, आर का मतलब होता है, वेरी नाइस, are का मतलब होता है गैस कांस्टेंट, और टी का मतलब होता है यहाँ पर टेम्परेचर। ठीक है, यहाँ से ये आपकी इक्वेशन है K is equal to A E की power minus E A R T. इसके बाद आपने एल एन लिया दोनों तरफ तो ये हो जाएगा L N K L N A E की power minus E A R T. अगर कभी भी लॉग एम इंटू एन है तो फॉर्मूला क्या बन जाता है, log M plus log N. तो बेटा ये मल्टीप्लाई में है तो ये क्या बन जाएगा, एल एन ए प्लस में एल एन ई की power minus E A R T. ये पावर आगे आ जाएगी minus E A R T और एल एन ई जो है 1 हो जाएगा और यहाँ पर बचेगा एल एन ए। ठीक है, अब आप अलग अलग टेम्परेचर पे इन दोनों केसेस को डिस्कस करोगे। एट टेम्परेचर टी वन कुछ ये होगा, है ना, और एट टेम्परेचर टी टू कुछ ये हो जाएगा, है ना। आप रिलेशन किस किस में करो, रेट कांस्टेंट में और टेम्परेचर में सिर्फ वही चेंज होंगे। टेम्परेचर टी वन पे क्या हो जाएगा, ये के वन और ये टी वन, और टेम्परेचर टी टू पे ये टी टू और ये के टू, बस बाकी तो सेम ही रहा है। ये इक्वेशन नंबर 1, ये इक्वेशन नंबर 2, 2 माइनस 1 करोगे तो ये तो कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पर क्या बचेगा, 2 minus 1 L N K two minus L N K one is equal to two minus one, तो ये, ये वाली टर्म प्लस में हो जाएगी। 2 में से जब 1 को माइनस करोगे, 2 को इधर रखेंगे, इसको जब माइनस करोगे तो ये प्लस में हो जाएगी, तो ये फॉर्मूला बन जाएगा। गलत तो नहीं हो गया, 2 माइनस 1, आई थिंक तो मैं सही बोल रहा हूँ यार, minus E A R T L N A से, देखो बेटा ऐसे है ये, L N K two minus L N K one is equal to L N A से एल एन ए कैंसिल हो जाएगा और ये क्या बचेगा, E A R T two minus E A R T one, कुछ इस तरह से होगा if I am not wrong. ऐसे एल एन ए कैंसिल हो जाएगा, नहीं ऐसे, ये हो जाएगा टी वन प्लस का होगा बेटा, और ये टी टू माइनस का होगा। देख लेना इसमें कुछ वो नहीं है। Log x minus log y क्या होता है, log x by Y होता है। ई ए आर इन दोनों में से कॉमन आएगा और ये क्या हो जाएगा T two minus T one. गलत लिखा गया है यहाँ पर, ये सारा फॉर्मूला ही गलत है, नोट्स में मुझे सुधार करना पड़ेगा। तो ये फाइनल फॉर्मूला बनेगा आपका L N K two by K one is equal to E A by R, यहाँ पर T two minus T one by T one T two, इस तरह से बनेगा। एल एन का फॉर्मूला होता है two point three zero three log, इसको मैं लिख सकता हूँ log K two by K one is equal to E A by two point three zero three R, और यहाँ पर हो जाएगा T two minus T one by T one T two बेटा। क्लियर है? तो इसको कर लेना है, और तो कुछ दिक्कत इसमें होने वाली थी नहीं। आगे मूव करें तो अब इससे रिलेटेड अलग अलग क्वेश्चन बनते हैं। जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में एक बात बोली थी कि यार आपको मैं ऑर्डर बताना सिखाऊंगा। वैसे तो ऑर्डर आपको दिया ही होता है, पावर आपको दी होती है बेटा, बट कुछ केसेस में नहीं दी होती। उन केसेस में क्या करेंगे, उन केसेस में आपको इस तरह से डाटा दिया होता है। तो ऐसे केसेस में हम सबसे पहले क्या करते हैं कि भाई रेट का एक्सप्रेशन दोगे। रेट का एक्सप्रेशन, रेट किस पे डिपेंड करती है, रिएक्टेंट पे। रिएक्टेंट क्या है, एच टू एंड एन ओ है। उनकी पावर हम ये नहीं लिखेंगे जो दी हुई है, हम कुछ भी मान लेंगे, फिर उनको सोल्व करेंगे। जैसे मैंने मान ली पी एंड क्यू। उसके बाद आपको कुछ डाटा दिया हुआ है, तो ये डाटा नंबर वन है जिसमें आपको रेट दे रखा है, ये zero point four zero, zero point four zero, ये एच टू है और ये क्या है, एन ओ है, है ना, यही है, if I am not wrong. Just a minute, इसको हम ऐसे कर देते हैं, इसको हम लिख देते हैं एच टू और इसको हम लिख देते हैं एन ओ बेटा। क्लियर है? अब तो सही होगा मेरे हिसाब से, तो अब सही है, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। तो देखिए करेंगे क्या, के और जीरो पॉइंट एट जीरो और ये जीरो पॉइंट फोर जीरो की पावर क्यू। इक्वेशन नंबर थ्री पे आओगे, रेट ऑफ रिएक्शन क्या है, nine point two into ten की पावर माइनस थ्री, के जीरो पॉइंट फोर जीरो की पावर पी, एच टू की पावर आपने पी माननी है और जीरो पॉइंट एट जीरो की पावर क्यू आ जाएगी। यहाँ से इक्वेशन बनाओगे। अब आप क्या करोगे, आपको with respect to H two निकालना है, विद रिस्पेक्ट टू एन ओ निकालना है, ठीक है। आपको पी की वैल्यू अगर सोल्व करनी है तो आपका क्यू कैंसिल हो जाना चाहिए, यानी कि एनओ की कंसंट्रेशन कैंसिल हो जानी चाहिए। अब देखो एनओ की कंसंट्रेशन किसमें हो सकती है बेटा, अगर आप टू और वन को देखो तो इसमें ये दोनों सेम दे रखे हैं, तो आप ऑपरेशन लगाओगे two by one, eighteen point four into ten की power minus three, four point six into ten की पावर माइनस थ्री, है ना। और यहाँ पर ये भी के जीरो पॉइंट एट की पावर पी, जीरो पॉइंट फोर की पावर क्यू, इसको अपॉन में रख दोगे तो टेन की पावर माइनस थ्री से टेन की पावर माइनस थ्री कैंसिल हो जाएगा, के से के कैंसिल हो जाएगा, जीरो पॉइंट फोर की पावर क्यू से ये कैंसिल हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा, ये आई थिंक जाएगा फोर पे, और यहाँ पर ये टू की पावर पी बचेगा। तो इनको जब आप इक्वेट करोगे, ये है फोर इज इक्वल टू टू की पावर पी, तो इसको आप टू की पावर टू और इसको टू की पावर पी लिख सकते हो, तो पी के लिए क्या आ गया, टू आ गया, ठीक है। सेम आपको क्यू के लिए सोल्व करना है तो आपको देखना है कि क्यू अलग हो और पी कैंसिल हो जाए, पी कैंसिल हो सकता है थ्री में और वन में, तो आप ऑपरेशन लगाओगे, बड़े को छोटे से डिवाइड करोगे, थ्री बाय वन लगाओगे ऑपरेशन, ठीक है। नाइन पॉइंट एट इंटू टेन की power three by four point six into ten की पावर माइनस थ्री, तो ये हो गया जीरो पॉइंट फोर की power Q P, zero point eight की पावर क्यू, और ये ऐसे बेटा ये कैंसिल हो जाएगा, ये आ जाएगा टू, तो यहाँ से टू आया है और यहाँ से क्या आया है टू की पावर क्यू, तो ये वन, क्यू इज इक्वल टू हो गया वन। तो सबसे पहले आपसे पूछा गया है overall order of reaction with respect to H two P था, पी की वैल्यू टू आई है, एन ओ क्यू था वन आई है, तो two plus one is three. Rate law equation बना दोगे इसके लिए, रेट लॉ इक्वेशन आपने स्टार्टिंग में क्या बनाई थी, एच टू की पावर पी एन ओ की पावर, तो ये हो जाएगा। इसके बाद रेट कांस्टेंट किसी भी इक्वेशन में पुट करके बेटा रेट कांस्टेंट की वैल्यू आपकी सोल्व हो जाएगी, और इस तरह से किसी भी न्यूमेरिकल को आप बहुत इजीली कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और दोबारा से क्वेश्चन को करते हैं। और यार ये मेरे को दोबारा शूट करने पड़ रहे हैं, एक पंद्रह बीस मिनट की वीडियो खराब हो गई थी, इट्स ओके, कोई बात नहीं, हो जाती हैं कुछ गलतियां। चलो तो एक क्वेश्चन है, बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है, for a first order reaction show that time required for 99% completion is time required for the completion of 90% reaction. बताइए कि एक रिएक्शन को 90% कंप्लीट होने में जितना टाइम लगता है, 99% कंप्लीट होने में उसका डबल लगेगा, 90% का डबल लगेगा, ये हमने प्रूव करना है। तो बेटा फर्स्ट ऑर्डर के बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए। फॉर्मूला क्या होता है, T is equal to two point three zero three by K log A by A minus X, है ना। तो टी नाइनटी नाइन परसेंट के लिए सोल्व करोगे two point three zero three K log A, A यानी इनिशियल उसको हंड्रेड रखोगे, A minus X hundred minus X यानी कि नाइनटी नाइन, तो hundred minus ninety nine is one, तो ये हंड्रेड ही रहेगा। और अगर मैं log हंड्रेड को लिखना चाहूँ तो मैं लिख सकता हूँ log टेन की पावर टू, log अगर m की पावर n है तो पावर आगे आ जाती है बेटा, टू हो जाएगा, और log टेन की वैल्यू वन होती है। इसके बाद आप लिखोगे टी नाइन्टी परसेंट, नाइन्टी परसेंट कैसे लिखोगे, two point three zero three by K log A जो कि हंड्रेड परसेंट होता है, A minus X hundred minus ninety, hundred minus ninety is ten, hundred by ten is ten, तो log टेन है, log टेन की वैल्यू वन होती है। तो अब इन दोनों को कंपेयर करोगे, टी नाइनटी नाइन परसेंट को टी नाइनटी परसेंट को, T ninety nine by T ninety, ये क्या हो जाएगा two point three zero three by K into में टू, log टेन तो वन होता है, इसको छोड़ो, और टी नाइनटी परसेंट क्या होगा two point three zero three by K, ये कैंसिल हो जाएगा, log टेन से log टेन वन होता है, वो ना भी करोगे तभी चलेगा, इधर से टू बचेगा, तो टी नाइनटी नाइन परसेंट जो है वो two times of T ninety percent के हमने प्रूफ कर दिया है। अगला क्वेश्चन है एक्टिवेशन एनर्जी। एक्टिवेशन एनर्जी आपको पता होगा बेटा, एक तो सिंपल सी डेफिनेशन ये हो सकती है, minimum amount of energy required by reactant molecule to participate in a reaction. देखो बेटा, किसी भी रिएक्शन को अगर होना है तो रिएक्टेंट को टकराना पड़ेगा तब प्रोडक्ट बनता है। रिएक्टेंट को प्रोडक्ट में कन्वर्ट होने के लिए एक एनर्जी चाहिए, that energy is known as threshold energy. जैसे रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बना रहे हैं तो यहां पर बेटा थ्रेशोल्ड एनर्जी, इस पीक पॉइंट को हम लोग थ्रेशोल्ड एनर्जी बोलते हैं। जनरली रिएक्टेंट के पास ये एनर्जी नहीं होती है, तो वो एनर्जी उसको एक्स्ट्रा लेनी पड़ती है, उस एनर्जी को हम लोग एक्टिवेशन एनर्जी बोलते हैं। इसकी सिंपल सी डेफिनेशन ये भी हो सकती है, minimum amount of energy supplied to reactant so that energy of reactant becomes equal to threshold energy. ठीक है, रिएक्टेंट के पास एनर्जी है, उसको यहां तक पहुंचने के लिए कुछ एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ एनर्जी चाहिए, वो उसको मिलती है एक्टिवेशन एनर्जी से। अच्छा, अगर आप इस ग्राफ को ध्यान से समझो, ये रिएक्टेंट है, प्रोडक्ट है, रिएक्टेंट की एनर्जी ज्यादा है, प्रोडक्ट की एनर्जी कम है, रिएक्टेंट की एनर्जी ज्यादा है, प्रोडक्ट की एनर्जी कम है, तो रिएक्टेंट के पास कुछ एनर्जी एक्स्ट्रा है, और जब वो एक्स्ट्रा है, प्रोडक्ट बनाने के बाद जो एक्स्ट्रा एनर्जी बचेगी उसको वो रिलीज करेगा, और उस एनर्जी को हम लोग क्या बोलते हैं बेटा, इस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं एक्सोथर्मिक प्रोसेस, है ना। और इन केसेस में हीट जो है इवोल्व हो जाती है। अगर आप दूसरे केस को समझो, ये रिएक्टेंट है, ये प्रोडक्ट है, इस केस में प्रोडक्ट की एनर्जी ज्यादा, रिएक्टेंट की कम है, तो रिएक्टेंट को एनर्जी को एब्जॉर्ब करना पड़ेगा सो that कि प्रोडक्ट बना पाए, है ना। तो ऐसे केसेस में हम लोग इनको बोलते हैं एंडोथर्मिक प्रोसेस, और इन केसेस में बेटा हीट जो होती है वो एब्जॉर्ब हुआ करती है। आगे मूव करते हैं, a reaction is of second order with respect to reactant, how the rate of reaction affected if the concentration of reactant is doubled, reduced to half three times. देखो बेटा, अगर थर्ड ऑर्डर की है तो आप लोग क्या लिख दोगे कि जो रेट है, रेट क्या लिख दोगे, रेट इज इक्वल टू के और ए की पावर टू। और मैं आपसे पूछूं न्यू रेट क्या होगा, अब उस पहले केस में उसने बोला कंसेंट्रेशन को डबल कर दो, तो क्या हो जाएगा के, और कंसेंट्रेशन को डबल करोगे ए की टू ए की पावर टू, इसको सॉल्व करोगे टू का स्क्वायर हो जाएगा फोर के ए का स्क्वायर। तो पहले वाली को और दूसरे वाली को कंपेयर करोगे तो ये इसका फोर टाइम्स हो चुका है। अगले केस में रिड्यूस टू हाफ, कंसेंट्रेशन को हाफ कर दिया, ए का वन बाय टू, इसका स्क्वायर कर दोगे तो ये वन बाय फोर आ जाएगा। इसको जब आप इसके साथ कंपेयर करोगे पहले वाले के साथ तो ये वन बाय फोर टाइम्स है। अगले केस में कंसेंट्रेशन को थ्री टाइम्स कर दिया है, इसका थ्री टाइम्स कर दोगे तो न्यू रेट जो है के और इसका थ्री टाइम्स थ्री ए का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर नाइन हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा नाइन के ए का स्क्वायर। आगे reaction reactant to product is represented by graph, ये ग्राफ है, ये ग्राफ मैंने आपको पहले भी बताया था, है ना। आपको ऑर्डर बताना है, रिएक्टेंट है, are not है, लॉग वगैरह नहीं है तो वो जीरो ऑर्डर की होती है, और जीरो ऑर्डर के लिए स्लोप क्या होता था बेटा, माइनस के होता था। अगली बात यूनिट ऑफ रेट कांस्टेंट, तो जीरो ऑर्डर के लिए रेट कांस्टेंट क्या होता है, रेट कांस्टेंट की यूनिट क्या हो जाएंगी, मोल पर लीटर की पावर वन माइनस एन पर सेकेंड। अब क्योंकि जीरो ऑर्डर है तो बेटा ये हो जाएगा मोल पर लीटर की पावर वन माइनस जीरो पर सेकेंड, वन माइनस जीरो is one, तो ये हो जाएगा मोल पर लीटर पर सेकेंड। क्लियर है? कुछ और भी ऑर्डर हो सकते हैं तो हम कर चुके हैं। कई बार बेटा जी क्या होता है कि आपको ना यूनिट दी होती है रेट कांस्टेंट की और आपको उसका ऑर्डर प्रेडिक्ट करना होता है, तो उसके लिए सिंपल मैं बता रहा हूं, उसमें आप लीटर की पावर देखो और उसमें प्लस वन कर दो, तो वही ऑर्डर होता है। जैसे ये है मोल पर लीटर पर सेकंड, लीटर की पावर माइनस वन है, इसमें मैं प्लस वन करूंगा, minus one plus one is zero, तो जीरो ऑर्डर हो जाएगा। जैसे एक रिएक्शन है जहां पर आपको पर सेकंड दे रखा है, मैं आपसे पूछता हूं बताओ इसका ऑर्डर क्या है, के की यूनिट आपको दे रखी है पर सेकंड, तो लीटर नहीं दे रखा, लीटर नहीं दे रखा यानी लीटर की पावर जीरो है, उसमें वन कर दोगे तो लीटर की पावर वन होगी, तो ये फर्स्ट ऑर्डर की रिएक्शन है। अब जैसे कि एक छोटा सा क्वेश्चन मैं आपसे पूछूं, एक और मैं बता देता हूं, जैसे कि मोल की पावर है माइनस टू, लीटर की पावर है टू पर सेकंड। अब आपको इसका ऑर्डर बताना है तो आप कैसे बताओगे, लीटर को देखोगे, लीटर की पावर टू है, मैंने क्या बोला लीटर में प्लस वन कर देना, टू प्लस वन, तो यहाँ से थर्ड ऑर्डर आ जाएगा। अब जैसे मैं आपसे पूछता हूँ, ये आप लोगों ने खुद से बताना है, मोल की पावर है माइनस वन, लीटर की पावर है वन पर सेकंड, आपको बताना है कि ये किस ऑर्डर की रिएक्शन थी। क्लियर बेटा? आगे मूव करते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं। अब first order reaction has a rate constant 1.15 into 10 की power minus three per second. How long will 5 gram of this reactant take to reduce to 3 gram? 5 gram initial concentration है और 3 ग्राम तक आपने इसको रिड्यूस करना, मतलब कंसंट्रेशन आफ्टर टाइम टी जो है वो 3 ग्राम है। तो T is equal to 2.303 by K log R naught by R या A by A minus X है। तो के की वैल्यू दे रखी है, इनिशियल कंसंट्रेशन 5 ग्राम है, कहां तक जाना है, 3 ग्राम तक जाना है, बस। लॉग 5 कितना होता है भाई, 0.6990 होता है। लॉग 3 कितना होता है, 0.4771 होता है। इसको सोल्व कर लोगे, जो भी आएगा वो आपका आंसर आ जाएगा। इसके बाद है first order reaction takes 20 minute for 25% decomposition. बेटा इस तरह के क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं कि इतनी रिएक्शन इतनी देर में हो रही है तो बताओ उतनी रिएक्शन कितनी देर में होगी। आपको बोला गया 20 मिनट्स ले रही है 25% कंप्लीट होने के लिए, 75% कंप्लीट होने में कितना टाइम लगेगा। तो करते हैं, मैंने आपको बताया था इसका तरीका क्या होता है, पहले आप रेट कांस्टेंट निकालते हो और फिर उस रेट कांस्टेंट को पुट करते हो। देखिए टी इक्वल टू क्या होता है, 2.303 by K log A by A minus X. अब क्योंकि रिएक्शन 25% कंप्लीट हो रही है, 2.303 बाई के लॉग ए क्या हो जाएगा बेटा 100, और ए माइनस एक्स जितनी कंसंट्रेशन कंज्यूम हो पाएगी, 25% कंप्लीट हुई है तो 25 ही कंज्यूम हो पाएगी, तो 100 माइनस 25 इज 75 है ना। अब के को उधर ले गए हैं, टी को इधर ले आए, टी कितना टाइम लग रहा है 25% कंप्लीट होने में, 20 मिनट्स लग रहा है। 100 बाय 75 तो ये हो जाएगा 4 by 3, log 4 minus log 3, log 4 की वैल्यू होती है 0.6010, 3 की वैल्यू है 0.4771, ये दिया हुआ है बट मैं आपको रिकमेंड करूंगा लॉग 1 टू 10 की वैल्यू आप लोग याद करोगे। तो बेटा इसको सॉल्व करेंगे, के सॉल्व हो जाएगा। अब 75% के लिए आप लोग सॉल्व कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो, बहुत ईजी है सॉल्व करना। कैसे करेंगे, A is 100, A minus X, अब क्योंकि 75% कंप्लीट हो चुकी है तो 100 माइनस 75 इज 25, और के की वैल्यू दे रखी है, पुट कर दो T is equal to 2.303 by K log A by A minus X, तो के की वैल्यू पुट कर दी, लॉग 100 बाई 25 यानी कि 4 बाई 1, लॉग 4 की वैल्यू पुट की, और यहाँ से आपका आंसर आ गई। बताओ कहाँ दिक्कत आ रही है, कहाँ परेशानी आ रही है। इसके बाद है what is the effect of temperature on rate constant of a reaction. बताओ भाई, क्या फर्क पड़ता है भाई? टेम्परेचर अगर आप 10 डिग्री बढ़ाते हो तो रेट ऑफ रिएक्शन डबल हो जाती है, रेट कांस्टेंट भी डबल हो जाता है। और इसको हमें किसने बताया था? आरहेनियस दादा ने बताया था। तो K is equal to A E की power minus E R T, L N K is equal to L N A minus E A R T. अगर आप ग्राफ बनाना चाहो तो ये हो जाएगा वाई एम एक्स सी, ये वाई एक्सिस पे बनेगा, ये एक्स एक्सिस पे बनेगा वन बाई टी, ये है स्लोप और ये है इंटरसेप्ट। नेगेटिव स्लोप है तो ग्राफ डिक्रीजिंग बनेगा, ठीक है। ये फॉर्मूला होता है बेटा, न्यूमेरिकल्स के लिए यूज किया जा सकता है। और चलो न्यूमेरिकल्स के लिए यूज भी कर ही लेते हैं। The rate of chemical reaction double for an increase of 10 kelvin, मतलब के वन जो भी है, के टू जो है 2 टाइम्स ऑफ के वन, ठीक है, फॉर, uh, 298 केल्विन। तो फॉर्मूला क्या होता है न्यूमेरिकल का? Log K two by K one E A two point three zero three R, ये बेटा कई बार पूछा जाएगा, two point three zero three R, R universal gas constant होता है जिसकी वैल्यू होती है 8.314। जब आप इस सारे को सोल्व करते हो ना, मैंने सोल्व किया है 19.147 आता है, 19.15, या फिर आप न्यूमेरिकल के लिए 19 भी कर सकते हो। तो वन बाई टी वन जो इनिशियल टेम्परेचर है 298, फाइनल टेम्परेचर है 308, ये 308 इधर जाएगा, 298 इधर जाएगा, 308 माइनस 298 10 आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से आपने ई ए सोल्व कर लेना है, वो हो ही जाएगा, इसमें कुछ दिक्कत परेशानी आपको होगी नहीं, क्लियर है। आगे मूव करते हैं, नेक्स्ट है the rate constant for a first order reaction is 60 second inverse, how much time will it take to reduce the initial concentration of reactant to its 1/16 value. तो बेटा इनिशियल तो 1 होगी और 1/16 तक इसको रिड्यूस करना है। ए माइनस एक्स कितना हो जाएगा 1/16, ये है ए कितना होगा 1 और ए माइनस एक्स कितना हो जाएगा 1/16। उसके बाद तो सिंपल है, टी इज इक्वल टू क्या होता है, T is equal to 2.303 by K log A by A minus X, A जो भी था, ए माइनस एक्स कितना हो जाएगा, जस्ट अ मिनट, ये बार बार आ जाता है, 1/16। तो लॉग 16 को हम क्या लिख सकते हैं, लॉग 2 की पावर 4 कैसे लिख सकते हैं, 2 इंटू 2 इंटू 2 इंटू 2, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह, ऐसे लिखा जा सकता है। तो इसको सोल्व करोगे तो यहाँ से आपका आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पे बेटा जी आपका चैप्टर खत्म होता है। अगेन मैं बोलूँगा जितने भी न्यूमेरिकल कराए उनका स्क्रीनशॉट ले लेना, कुछ क्वेश्चन पूछे उनका आंसर कर देना। स्टिल आपको कुछ भी डाउट हो आप लोग कमेंट सेक्शन में बता देना। डिटेल वन शॉट बहुत जल्दी आने वाला है और ऑलरेडी करवा रखे हैं वो बहुत अच्छे हैं, उनको भी आप लोग देख सकते हो। बहुत ख्याल रखिए, बहुत जल्द मिलते हैं। God bless you all, please take care.